A very good morning to all my dear students. Let's start the today's class with the revision of our chapter Life Processes. So पिछली क्लास में बच्चों हमने पढ़ा था कि ऑटोट्रॉपिक न्यूट्रिशन क्या होता है। ऑटोट्रॉपिक न्यूट्रिशन बेसिकली जब ग्रीन प्लांट्स या फोटोसिंथेटिक लिविंग ऑर्गेनिजम्स या हरे भरे पेड़ पौधे जो होते हैं तो वो खुद से अपना खाना तैयार करते हैं, तो उस प्रोसेस को बोलते हैं हम फोटोसिंथेसिस। और खुद से खाना तैयार करने वाले ऑर्गेनिजम्स को हम बोलते हैं क्या? ऑटोट्रॉप्स। ओके, तो ऑटोट्रॉप्स क्या होते हैं? ऐसे लिविंग ऑर्गेनिजम्स जो खुद से अपना खाना तैयार करते हैं। ओके, तो जो ग्रीन प्लांट्स होते हैं, जो हरे भरे पेड़ पौधे होते हैं, वो खुद से अपना खाना तैयार करते हैं। ओके, किस प्रोसेस से करते हैं? फोटोसिंथेसिस प्रोसेस से। फोटोसिंथेसिस का मतलब क्या होता है? फोटो मतलब होता है लाइट, सिंथेसिस मतलब फॉर्मेशन। तो लाइट की मदद से खाना, खाने का फॉर्मेशन कहलाता है फोटोसिंथेसिस। लाइट की मदद से खाना बनाना कहलाता है फोटोसिंथेसिस। अब लाइट कौन सी है? सनलाइट। ओके, तो देखिए, खुद से खाना बनाना जो मैं बोल रहा हूँ, खुद से खाना बनाने का मतलब ये है, अब आप बोलेंगे कि हमारे घर पे हमारी जो मदर हैं वो भी तो खुद से खाना बनाती हैं, बट नहीं, हमारे घर पे जो हम लोग हैं वो डिपेंड करते हैं दूसरे प्लांट्स और एनिमल्स पे। हमारी मदर भी दूसरे प्लांट्स को और एनिमल से मिलने वाले बाई प्रोडक्ट्स को, जैसे मिल्क हो गया, घी हो गया, उनको यूज़ करते हैं। ओके, बट प्लांट्स जो है वो ना किसी प्लांट को मारते हैं और ना किसी एनिमल को। ओके, वो इनऑर्गेनिक चीज़ों से, जैसे वाटर हो गया, कार्बन डाइऑक्साइड हो गया, ओके, क्लोरोफिल हो गया, इन सबसे मिला करके वो अपना खाना ग्लूकोज तैयार करते हैं। इसीलिए प्लांट्स को क्या बोलते हैं? ऑटोट्रॉप्स। ओके, ग्रीन प्लांट्स को क्या बोलते हैं? ऑटोट्रॉप्स, क्योंकि they are capable of preparing their own food with the help of photosynthesis. Okay, अब आज के लेक्चर में हम बात करते हैं हेटरोट्रॉपिक न्यूट्रिशन की। हेटरोट्रॉपिक न्यूट्रिशन क्या होता है? ऐसा मोड ऑफ न्यूट्रिशन जिसमें एक लिविंग ऑर्गेनिज्म दूसरे पर डिपेंडेंट रहता है अपने खाने के लिए। जैसे हम लोग हैं, ह्यूमन बींग्स, सारे के सारे एनिमल्स, हम ह्यूमन बींग्स क्या करते हैं, हम प्लांट्स पे डिपेंडेंट होते हैं अपने खाने के लिए, या फिर दूसरे एनिमल्स पे डिपेंडेंट होते हैं अपने खाने के लिए। जैसे हम प्लांट्स पे कैसे डिपेंडेंट रहते हैं? हम सब्जियां खाते हैं, फल खाते हैं, तो फल और सब्जियां हमें किससे मिलती हैं? हमें प्लांट से मिलती हैं। ओके, फिर जो लोग नॉन वेजिटेरियन हैं वो एग्स खाते हैं, चिकन खाते हैं, मटन खाते हैं, तो वो उनको कहाँ से मिलती है? एनिमल्स से। तो हम डायरेक्टली और इनडायरेक्टली किस पे डिपेंडेंट है? प्लांट्स और एनिमल्स पे अपने फूड के लिए। तो ऐसे लिविंग ऑर्गेनिजम्स जो दूसरे लिविंग ऑर्गेनिजम्स पर डिपेंडेंट रहते हैं अपने फूड के लिए, वो क्या कहलाते हैं? हेटरोट्रॉप्स। ओके, और ऐसा न्यूट्रिशन कहलाता है हेटरोट्रॉपिक न्यूट्रिशन। ओके, तो हेटरोट्रॉपिक न्यूट्रिशन बहुत बहुत सारे जानवरों में पाया जाता है, जैसे फंगस में पाया जाता है, ईस्ट में, मशरूम में, एनिमल्स में, ह्यूमन बींग्स में, इंसेक्ट्स में। ओके, अब how do organisms obtain their nutrition? Organisms अपना न्यूट्रिशन कैसे ऑब्टेन करते हैं? न्यूट्रिशन क्या होता है? न्यूट्रिशन का मतलब होता है पोषण। अब इस पोषण में क्या-क्या चीज़ें आ जाती हैं? खाने से हमारी बॉडी जो प्रोटीन, फैट, कार्बोहाइड्रेट, विटामिन्स और मिनरल्स अलग करती है, वही कहलाता है न्यूट्रिशन। ओके, तो लिविंग ऑर्गेनिजम्स को कैसे ये न्यूट्रिशन मिलता है? देखिए, लिविंग अलग-अलग लिविंग ऑर्गेनिजम्स में जो डाइजेशन का प्रोसेस है वो डिफरेंट होता है। ओके, तो जैसे शेर है वो कार्निवोरस एनिमल होता है, वो डियर को खाएगा, ओके, दूसरे छोटे लिविंग ऑर्गेनिजम्स को खाएगा। एक काऊ होती है वो घास खाती है। ओके, हम ह्यूमन बीइंग्स प्लांट्स और एनिमल्स दोनों को खाते हैं। ओके, तो हमारे बॉडी में डाइजेशन का प्रोसेस अलग है, काऊ के बॉडी में डाइजेशन का प्रोसेस अलग है, लायन की बॉडी में डाइजेशन का प्रोसेस अलग है। तो अलग-अलग ऑर्गेनिजम्स के फूड या ईटिंग हैबिट्स पर डिपेंड करता है कि वो कैसा मोड ऑफ न्यूट्रिशन अपना रहे हैं। ओके, या उनका डाइजेस्टिव सिस्टम कैसा होगा। जैसे एक सेल वाला ऑर्गेनिज्म है अमीबा, वो सिर्फ और सिर्फ एक सेल से बना है। हमारी बॉडी करोड़ों अरबों खरबों सेल से बनी, बट अमीबा की बॉडी सिर्फ एक सेल से बनी। वही एक सेल जिंदा रहता है, वही एक सेल खाना खाता है, वही एक सेल सांस लेता है, सिर्फ एक ही सेल होता है। यहाँ पर वो सेल का डायग्राम बना हुआ है, ये अमीबा का डायग्राम है। इसमें आप देख सकते हैं सेंटर पर न्यूक्लियस है, फिर फूड पार्टिकल है न्यूक्लियस के पास में। ओके, फिर जो न्यूक्लियस के बाहर जो सेल मेम्ब्रेन है अमीबा की, वो माउथ जैसा स्ट्रक्चर बना लेती है जब कोई फूड पार्टिकल उसके पास में आता है। तो माउथ जैसे स्ट्रक्चर को क्या बोलते हैं? सूडोपोडिया। ओके, तो अमीबा ने क्या बना लिया? सूडोपोडिया, अपनी सेल वॉल में फॉर्मेशन करके। अमीबा का कोई डेफिनेट शेप और साइज़ नहीं होता। आप ऐसा नहीं बोल सकते कि यानी अमीबा का साइज़ जो है वो पक्का होता है। कोई गारंटी नहीं है, कोई गारंटी नहीं है कि अमीबा का साइज़ एक जैसा रहेगा, उसका साइज़ चेंज होता रहता है। वो जैसे ही फूड पार्टिकल के पास आता है वो फिर से अपना साइज़ चेंज करके ये सूडोपोडिया जैसा माउथ जैसा स्ट्रक्चर बना लेता है। यहाँ पर आप देख सकते हैं ये सूडोपोडिया बना हुआ है, ये माउथ जैसा स्ट्रक्चर बना है और जो फूड पार्टिकल है वो उस माउथ जैसे स्ट्रक्चर के अंदर आ गया। फिर आगे जा कर के ये अमीबा ने उस माउथ को बंद कर लिया, ओके, और इस फूड पार्टिकल को अंदर ले लिया। फिर इस फूड पार्टिकल का डाइजेशन हो जाता है और अमीबा को एनर्जी मिल जाती है। ओके, तो ये है पूरा डाइजेशन का प्रोसेस अमीबा के अंदर, यानी सिंगल सेल्ड ऑर्गेनिज्म के अंदर। यही पैरामीशियम के अंदर भी होता है, यही दूसरे यूनिसेलुलर ऑर्गेनिजम्स के अंदर भी होता है। ओके, अब चलिए हम बात करते हैं न्यूट्रिशन इन ह्यूमन बींग्स के बारे में कि ह्यूमन बींग्स में न्यूट्रिशन कैसे होता है, हम इंसानों में न्यूट्रिशन कैसे होता है। देखिए, हम इंसानों में जो न्यूट्रिशन का प्रोसेस है उसको हम डाइजेशन बोलते हैं, ओके। और हमारी बॉडी में डाइजेस्टिव सिस्टम मौजूद होता है डाइजेशन करने के लिए, ठीक है। तो हमारे बॉडी के डाइजेस्टिव सिस्टम में <clears throat> अलग-अलग ऑर्गन्स आते हैं, जैसे लीवर हो गया, ओके, ईसोफेगस हो गया, स्मॉल इंटेस्टाइन हो गया, लार्ज इंटेस्टाइन हो गया, पैनक्रियाज हो गया, ओके। तो ये सारे अलग-अलग ऑर्गन्स आते हैं, ओके। तो न्यूट्रिशन की अगर मैं बात करूँ तो न्यूट्रिशन हम इंसानों में चालू होता है हमारे माउथ से, ओके। और हमारे माउथ से लेकर हमारे एनस तक वो जो पूरा कैनाल है उसको एलिमेंट्री कैनाल बोलते हैं। हमारे मुँह से लेकर, ओके, अ, आप जहाँ से वेस्ट प्रोडक्ट निकलता है वहाँ तक का जो पूरा पैसेज है उसको क्या बोलते हैं, एलिमेंट्री कैनाल, ओके। तो एलिमेंट्री कैनाल का सबसे पहला पोर्शन क्या है, माउथ, ओके। हम अपने माउथ में खाने को रखते हैं, हमारे दांत उस खाने को धीरे धीरे चबाना चालू करते हैं। चबाते क्यों हैं? क्योंकि वो खाना छोटे छोटे टुकड़ों में टूट जाए ताकि बॉडी के अंदर, स्टमक के अंदर आसानी से वो डाइजेस्ट हो सके। तो हम खाने को चबा करके, दांत हमारे जो होते हैं वो खाने को चबाते हैं, ओके, और उसको छोटे-छोटे टुकड़ों में काट देते हैं, ठीक है। और जो हमारी टंग है वो मिक्स करने का काम करती है, ओके। वो जो छोटे-छोटे टुकड़े हैं उनको आपस में मिक्स करने का काम कौन करता है, हमारी टंग, ओके। तो ये जो छोटे-छोटे पार्टिकल्स हैं ये कहाँ जाते हैं फिर, ईसोफेगस के थ्रू स्टमक में जाते हैं। यहाँ पर देखिए, यहाँ पर डायग्राम बना हुआ है ये, यहाँ पर आप माउथ या बक्कल कैविटी को देख सकते हैं। माउथ में या बक्कल कैविटी में तीथ होते हैं और टंग होती है। तो तीथ जो है फूड को मैस्टिकेट करते हैं, चबा करके छोटे-छोटे टुकड़ों में तोड़ने का काम करते हैं, ओके। और टंग जो है उस फूड को मिक्स करती है, ओके, टंग उस फूड को मिक्स करती है। फिर धीरे से फूड जो है ईसोफेगस से स्टमक के अंदर चला जाता है। फूड कहाँ चला जाता है, स्टमक के अंदर चला जाता है। स्टमक के अंदर स्ट्रॉन्ग हाइड्रोक्लोरिक एसिड होता है। ये हाइड्रोक्लोरिक एसिड फूड को मिक्स करता है, ठीक है। ये हाइड्रोक्लोरिक एसिड क्या करता है, फूड को मिक्स करता है, ओके, और फूड को डाइजेस्ट करने का काम करता है। हाइड्रोक्लोरिक एसिड का एक और काम होता है, अगर कोई हार्मफुल बैक्टीरिया वगैरह आ गया है स्टमक के अंदर खाने में, ओके, तो उस बैक्टीरिया को भी मारने का काम करता है हाइड्रोक्लोरिक एसिड, ओके। अब ये हाइड्रोक्लोरिक एसिड सेक्रीट कैसे होता है? स्टमक में तीन तरह के सेल पाए जाते हैं, एक ऑक्सेंटिक या चीफ सेल्स, फिर दूसरा पेप्टिक सेल्स और तीसरा म्यूकस सेल्स, ओके। तो ऑक्सेंटिक या पेराइटल सेल्स ये आ, क्या काम करते हैं, ये हाइड्रोक्लोरिक एसिड सेक्रीट करने का काम करते हैं। पेप्टिक या चीफ सेल्स जो हैं वो एक एंजाइम सेक्रीट करने का काम करते हैं, ओके। और जो तीसरे तरह के सेल हैं, यानी जो हमारे म्यूकस सेल हैं वो म्यूकस सेक्रीट करते हैं। ओके, म्यूकस क्या होता है? म्यूकस एक ऐसा लिक्विड सब्सटेंस होता है जो कि स्टमक के अंदर एक लेयर बना कर रखता है ताकि हार्मफुल हाइड्रोक्लोरिक एसिड जो सेक्रीट हो रहा है स्टमक में, उस हाइड्रोक्लोरिक एसिड से स्टमक को नुकसान ना पहुंचे। ओके, तो यहाँ पर ये पूरी एलिमेंट्री कैनाल माउथ से लेकर एनस तक आप देख सकते हैं, ये पूरी एलिमेंट्री कैनाल है, ये पूरा डाइजेस्टिव सिस्टम है ह्यूमन बींग्स का। तो माउथ में खाना हम रखते हैं, जो हमारे टीथ हैं, हमारे दांत हैं, वो खाने को छोटे-छोटे टुकड़ों में तोड़ देते हैं और वो छोटे-छोटे पार्टिकल्स जो हैं वो धीरे से ईसोफेगस के थ्रू स्टमक में आ जाते हैं। ठीक है, अब स्टमक में वो पार्टिकल्स डाइजेस्ट होना चालू होते हैं धीरे-धीरे। ठीक है, उन पार्टिकल्स का डाइजेशन चालू होता है। ठीक है, फिर तो पूरा प्रोसेस मैं फिर से बताना चाहूँगा। सबसे पहले हम खाने को माउथ में रखते हैं, जो हमारे टीथ हैं वो खाने को चबाना चालू करते हैं। चबाते क्यों हैं? क्योंकि खाने को छोटे-छोटे टुकड़ों में तोड़ना है ताकि खाना आसानी से ईसोफेगस से नीचे स्टमक में जा सके। ठीक है, फिर खाने को माउथ में जब छोटे-छोटे टुकड़ों में तोड़ा जाता है तो टंग उन टुकड़ों को आपस में मिक्स करने का काम करती है। ओके, और फिर उसके बाद हमारे माउथ में सलाइवा मौजूद होता है, लार। ओके, सलाइवा आप लोगों को सबको पता है क्या होता है। जब हमें भूख लगी होती है और किचन से बहुत ही अच्छे खाने की खुशबू आती है तो हमारे मुंह में जो पानी बनता है वही कहलाता है सलाइवा। ओके, तो वो बोलते हैं ना मुंह में पानी आ गया, तो वो जो पानी है वही कहलाता है सलाइवा। ओके, तो इस सलाइवा में एक एंजाइम होता है, एक ऐसी चीज़ मौजूद होती है जिसको बोलते हैं सलाइवरी एमाइलेज। तो क्या करता है ये, ये सलाइवरी एमाइलेज क्या करता है, हमने जो भी खाया, ओके, हमने जो भी खाया उससे अगर उसमें कार्बोहाइड्रेट मौजूद है तो कार्बोहाइड्रेट को तोड़ करके थर्टी परसेंट कार्बोहाइड्रेट को तोड़ करके एनर्जी में कन्वर्ट कर देता है कौन? सलाइवरी एमाइलेज। ये प्रोसेस हो जाता है माउथ में ही। ओके, तो थर्टी परसेंट कार्बोहाइड्रेट को तोड़ करके क्या बना लेता है, थर्टी परसेंट कार्बोहाइड्रेट को तोड़ करके ये एनर्जी में कन्वर्ट कर देता है माउथ के अंदर ही। बाकी सेवेंटी परसेंट कहाँ होता है? स्मॉल इंटेस्टाइन में। ओके, तो फिर उसके बाद जो खाना है वो धीरे धीरे इसोफेगस से नीचे जाता है स्टमक में। स्टमक में तीन तरह के सेल होते हैं, कौन कौन से? पैराइटल या ऑक्सिंटिक सेल। तो ये ऑक्सिंटिक सेल्स क्या करते हैं? हाइड्रोक्लोरिक एसिड सेक्रीट करते हैं। ठीक है, फिर पेप्टिक या चीफ सेल्स ये क्या सेक्रीट करते हैं? ये एक एंजाइम सेक्रीट करते हैं। ओके, और म्यूकस सेल्स, तो ये क्या सेक्रीट करते हैं? म्यूकस। ओके, तो ये तीनों सेल्स का अपना अपना काम है। जो पेप्टिक या, अ, जो ऑक्सिंटिक सेल्स होते हैं वो हाइड्रोक्लोरिक एसिड सेक्रीट करते हैं। ये हाइड्रोक्लोरिक एसिड इतना स्ट्रांग होता है कि जो भी खाना हम खाते हैं उसमें अगर कोई बैक्टीरिया वगैरह मौजूद है तो उसको मार देता है और हमारे खाने को भी ये काफ़ी हद तक डाइजेस्ट कर देता है। ओके, फिर जो म्यूकस सेल्स हैं वो म्यूकस की लेयर बना देते हैं स्टमक के अंदर ताकि हाइड्रोक्लोरिक एसिड स्टमक की वॉल को नुकसान ना पहुंचाए। ओके, फिर खाना जो है धीरे धीरे मूव करता है स्टमक से कहाँ? स्मॉल इंटेस्टाइन की तरफ। स्टमक से कहाँ मूव करता है? स्मॉल इंटेस्टाइन की तरफ। ठीक है, फिर, अ, यहाँ पर आप देख सकते हैं गाल ब्लाडर दिख रहा होगा आपको। ओके, गाल ब्लाडर मौजूद है यहाँ पर। तो गाल ब्लाडर जो है वो सेक्रीट करता है क्या, अ, वो स्टोर करके रखता है बाइल जूस। और ये बाइल जूस कौन सेक्रीट करता है? ये लीवर सेक्रीट करता है। तो लीवर बनाता है बाइल जूस और लीवर गाल ब्लाडर को बाइल जूस देता है स्टोर करने के लिए। गाल ब्लाडर बाइल जूस को रिलीज़ करता है कहाँ पर? स्टमक के एंड पोर्शन में, यानी स्मॉल इंटेस्टाइन के पास में। ओके, और ये मिक्स हो जाता है जो खाना आ रहा है स्टमक से उसके साथ। ओके, और पैनक्रियाज भी अपना पैनक्रियाटिक जूस यहीं पर सेक्रीट करता है। तो तीनों चीज़ें आपस में मिल करके जो एसिडिक फूड है, क्योंकि खाना कहाँ से आ रहा है? स्टमक से आ रहा है। स्टमक में क्या मौजूद है? हाइड्रोक्लोरिक एसिड। तो फूड भी क्या हो जाता है? एसिडिक हो जाता है। तो इस एसिडिक फूड को न्यूट्रल करने के लिए जो, अ, बाइल जूस है और पैनक्रियाटिक जूस है, ये दोनों एक्ट करते हैं और ये दोनों इस एसिडिक को, अ, एसिडिक, अ, फूड को क्या कर देते हैं? न्यूट्रल या बेसिक कर देते हैं। फिर ये धीरे धीरे स्मॉल इंटेस्टाइन में आता है ये खाना। यहाँ स्मॉल इंटेस्टाइन में प्रोटीन, कार्बोहाइड्रेट और फैट्स का कंप्लीट डाइजेशन चालू होता है। ओके, पूरी तरह से प्रोटीन, कार्बोहाइड्रेट और फैट डाइजेस्ट होकर के एनर्जी के फॉर्म में ब्लड में चले जाते हैं। ओके, फिर ये ब्लड से हर एक सेल पर जाएंगे और हर एक सेल उस एनर्जी को स्टोर कर लेगा। ओके, फिर क्या होता है स्मॉल इंटेस्टाइन के बाद, स्मॉल इंटेस्टाइन के बाद जो खाना है वो जाता है कहाँ पर? लार्ज इंटेस्टाइन में। ओके, तो लार्ज इंटेस्टाइन में वाटर का एब्जॉर्प्शन होता है। ओके, और कुछ इंपॉर्टेंट न्यूट्रिएंट्स का भी एब्जॉर्प्शन होता है लार्ज इंटेस्टाइन में, मतलब कंप्लीट डाइजेशन लार्ज इंटेस्टाइन में हो जाता है। ओके, फिर उसके बाद जो बाकी का जो वेस्ट प्रोडक्ट है वो एनस के थ्रू बाहर निकल जाता है। ओके, तो ये पूरा प्रोसेस है डाइजेशन का ह्यूमन बींग्स के। आप लोग रीड करिएगा, ठीक है, तो फिर आपको पता चलेगा ये डाइजेशन का प्रोसेस क्या है। अभी मैं आपकी थोड़ा सा हेल्प कर देता हूँ, थोड़ा सा आपको बता देता हूँ कि इसमें एनसीईआरटी में क्या लिखा हुआ है। We eat various types of food which has to pass through the same digestive tract. हमें बहुत सारे हम बहुत सारे फूड को खाते हैं, बहुत सारे खाने को खाते हैं, ठीक है, और इस फूड को डाइजेस्टिव ट्रैक्ट से होकर गुजरना पड़ता है। Naturally the food has to be processed to generate particles which are small of the same texture. Naturally क्या होता है, जो फूड है उसको छोटे-छोटे टुकड़ों में तोड़ना पड़ता है ताकि उन टुकड़ों से एनर्जी बनाई जा सके। This is achieved by crushing the food with our teeth. अब हमारी बॉडी में ऐसे कौन सी चीज़ें हैं जो फूड को छोटे-छोटे टुकड़ों में तोड़ सकती हैं, वो है हमारे teeth. Okay, since the lining of the canal is soft, जो लाइनिंग है एलिमेंट्री कैनाल की वो सॉफ्ट है, the food is also wetted to make its passage smooth. जो लाइनिंग है कैनाल की वो सॉफ्ट है तो फूड भी क्या हो जाता है, गीला हो जाता है, ठीक है। और ये जो गीला फूड है ये धीरे धीरे ईसोफेगस से नीचे जाता है। When we eat something we like our mouth waters. जब हमें कोई चीज़ पसंद आती है और हम वो खाते हैं तो हमारे मुंह में पानी आता है। ये पानी क्या होता है, ये पानी नहीं होता है, ये एक्चुअली एक फ्लूइड होता है जिसको हम बोलते हैं सलाइवा, ठीक है। ये हमारे सलाइवरी ग्लैंड्स के द्वारा सेक्रीट होता है। Okay, another aspect of the food we ingest is its complex nature. दूसरा एस्पेक्ट क्या है फूड का जो हम खा रहे हैं, वो इसका कॉम्प्लेक्स नेचर है। Okay, if it is to be absorbed from alimentary canal it has to be broken down into simpler molecules. अगर इसको एलिमेंट्री कैनाल में से एब्जॉर्ब करवाना है बॉडी में, ओके, तो इसको एब्जॉर्ब अगर करवाना है तो फूड को पहले पूरी तरह से छोटे-छोटे टुकड़ों में तोड़ना पड़ेगा। This is done with the help of biological catalyst called enzymes. ये किसके द्वारा किया जाता है? बायोलॉजिकल कैटलिस्ट के द्वारा किया जाता है। उन बायोलॉजिकल कैटलिस्ट को क्या बोलते हैं? Enzymes. Okay, the saliva contains an enzyme called salivary amylase. Saliva एक एंजाइम कंटेन करता है जिसको बोलते हैं सलाइवरी एमाइलेज, जो कि स्टार्च को ब्रेक डाउन करता है, ठीक है। स्टार्च क्या है? जो खाना हम खाते हैं, ओके, उससे हमें कार्बोहाइड्रेट मिलता है, यही कार्बोहाइड्रेट कहलाता है स्टार्च। ओके, तो स्टार्च को ये जो हमारे माउथ में सलाइवरी एमाइलेज होता है एंजाइम, ये थर्टी परसेंट स्टार्च को कन्वर्ट कर देता है किसमें? एनर्जी में। The food is mixed thoroughly with saliva. Food जो है, जो हम खाना खा रहे हैं, वो सलाइवा के साथ बहुत अच्छे से मिक्स होता है, ठीक है। And moved around the mouth, और माउथ के किनारे किनारे मूव होता है, while chewing by the muscular tongue, ठीक है। It is necessary to move the food in a regulated manner along the digestive tube. ये बहुत ज़रूरी है कि फूड को हम मूव करें हमारे एक रेगुलेटेड मैनर में, ओके, ये बहुत ज़रूरी है कि हम खाने को एक रेगुलेटेड मैनर में मूव करें हमारे माउथ में, ओके, ताकि अच्छे से प्रोसेस हो सके हर एक पार्ट में। The lining of the canal has muscles that contract rhythmically in order to push the food forward. तो हमारा जो एलिमेंट्री कैनाल है उसमें जो लाइनिंग है उसमें कुछ ऐसी मसल्स होती है जो फूड को पुश करती हैं और फूड धीरे धीरे ईसोफेगस से नीचे जाता है। इस मूवमेंट को क्या बोलते हैं? पेरिस्टाल्टिक मूवमेंट, ठीक है। ये पूरी एलिमेंट्री कैनाल में चलती रहती है। तभी आप ये देखेंगे कि जब भी भी आप खाना खाते हैं, चाहे आप लेट के खाएं, चाहे आप बैठ के खाएं, चाहे आप उल्टे होके खाएं, खाना हमेशा स्टमक की तरफ ही जाता है, माउथ से हमेशा स्टमक की तरफ ही जाता है, ओके। तो ऐसा इसीलिए होता है क्योंकि ये जो ईसोफेगस है, जो हमारी एलिमेंट्री कैनाल है, ये कंटिन्यूसली फूड को नीचे पुश करती रहती है, okay. These peristaltic movement occur all along the gut. ये पेरिस्टाल्टिक मूवमेंट जो है ये पूरे गट में चलती रहती है। From the mouth the food is taken to the stomach through the food pipe और ईसोफेगस। माउथ से जो खाना है, जो माउथ से खाना है वो स्टमक तक लेकर जा, जाया जाता है फूड पाइप या ईसोफेगस से। The stomach is a large organ. Stomach एक बड़ा ऑर्गन है जो एक्सपेंड करता है। कब एक्सपेंड करता है? जब उस पर फूड एंटर करता है, ठीक है। जैसे ही स्टमक में खाना आता है तो स्टमक एक्सपेंड करता है। The muscular walls of the stomach help in mixing of the food thoroughly with more digestive juices. जो मस्कुलर वॉल है स्टमक की, वो इस तरह से मूवमेंट करती हैं ताकि फूड आसानी से मिक्स हो सके अंदर डाइजेस्टिव जूसेस के साथ, ठीक है। ये डाइजेस्टिव जूसेस स्टमक के द्वारा भी सेक्रीट किए जाते हैं। The digestion in stomach is taken care of by gastric glands present in the wall of stomach. Stomach की वॉल में कुछ गैस्ट्रिक ग्लैंड्स प्रेजेंट होते हैं जिससे डाइजेशन का प्रोसेस और तेज़ हो जाता है। These release hydrochloric acid. ये जो डाइजेस्टिव ग्लैंड्स हैं ये क्या क्या रिलीज करते हैं? हाइड्रोक्लोरिक एसिड, एक प्रोटीन को डाइजेस्ट करने वाला, वाला एंजाइम जिसको हम बोलते हैं पेप्सिन, और म्यूकस। ये तीन चीज़ें हमारा स्टमक सेक्रीट करता है। क्या क्या? Hydrochloric acid, protein digesting enzyme pepsin और mucus. The hydrochloric acid creates an acidic medium. Hydrochloric acid एक एसिडिक मीडियम क्रिएट करता है which facilitates the action of the enzyme pepsin. एक एसिडिक मीडियम क्रिएट करता है जो कि पेप्सिन नाम के एंजाइम के एक्शन को फैसिलिटेट करता है, मतलब सुविधाजनक बनाता है। पेप्सिन का काम क्या है? खाने को तोड़ करके प्रोटीन को डाइजेस्ट करना, प्रोटीन को एनर्जी में कन्वर्ट करना। What other functions do you think is served by the acid? और क्या दूसरे काम है जो एक एसिड के द्वारा किए जाते हैं? Okay, the mucus protects the inner lining of the stomach. जो म्यूकस है वो इनर लाइनिंग को प्रोटेक्ट करता है स्टमक के, ठीक है। जो म्यूकस है वो स्टमक के इनर लाइनिंग को प्रोटेक्ट करता है, ठीक है।
ताकि जो एसिड है, जो हाइड्रोक्लोरिक एसिड बन रहा है हमारे स्टमक में, उससे हमारा स्टमक जल ना जाए। Okay, we have often heard adults complaining about acidity. आपने बड़ों को हमेशा सुना होगा कि एसिडिटी का प्रॉब्लम उनको होता रहता है। तो ये एसिडिटी क्यों होती है? ये एसिडिटी हमारे स्टमक में मौजूद हाइड्रोक्लोरिक एसिड के कारण ही होती है। Okay, the exit of food from stomach is regulated by a sphincter muscle which releases it in small amounts. जो खाने का एग्जिट है वो स्टमक से किया जाता है एक स्फिंक्टर से, जो कि फूड को थोड़ा थोड़े मात्रा में स्मॉल इंटेस्टाइन में रिलीज करता रहता है। The exit of food from the stomach is regulated by sphincter muscle which releases it in small intestine. ठीक है, from the stomach the food now enters the small intestine. Stomach से खाना कहाँ एंटर करता है? स्मॉल इंटेस्टाइन में। ठीक है, this is the longest part of alimentary canal. ये जो स्मॉल इंटेस्टाइन है ये सबसे लंबा पार्ट है एलिमेंट्री कैनाल का, ये लगभग नौ मीटर तक की हो सकती है। ओके, और ये इतनी ज़्यादा कॉइल्ड होती है कि हमें लगता है कि इतनी बड़ी जो इतनी लंबी जो कैनाल है, ये एलिमेंट्री कैनाल का जो पार्ट है स्मॉल इंटेस्टाइन, इतनी लंबी स्मॉल इंटेस्टाइन हमारे छोटे से डाइजेस्टिव सिस्टम में कैसे समा जाती है। तो ये इसका रीज़न ये है कि ये बहुत ज़्यादा कॉइल्ड होती है। Okay, the length of small intestine differs in various animals depending on the food they eat. अलग अलग जानवरों में स्मॉल इंटेस्टाइन की जो लेंथ है, जो लंबाई है, वो अलग अलग होती है। ऐसा उसका कारण ये है कि अलग अलग जानवर अलग अलग तरह का खाना खाते हैं। ठीक है, जैसे जो हर्बीवोर्स होते हैं, ग्रास ईटिंग एनिमल्स जो होते हैं हर्बीवोर्स, जिनको हम बोलते हैं घास खाने वाले जानवर, जैसे बकरी हो गई, गाय हो गई, भैंस हो गई, तो ये जो हर्बीवोर्स होते हैं इनकी इंटेस्टाइन जो होती है वो लंबी होती है। लंबी क्यों होती है? इसलिए लंबी होती है ताकि सेलुलोज का डाइजेशन प्रॉपर हो सके। सेलुलोज एक ऐसा सब्सटेंस होता है जो प्लांट्स में पाया जाता है, ठीक है, सेल वॉल में। अब इस सेलुलोज को प्रॉपरली अगर डाइजेस्ट करना है, ओके, तो इस इंटेस्टाइन को लंबा होना पड़ेगा। Meat is easier to digest, hence carnivores like tiger have a shorter small intestine. Meat जो है वो आसानी से डाइजेस्ट हो जाता है, इसीलिए लायन टाइगर जैसे जो कार्निवोरस एनिमल होते हैं वो इस मिल्क को आसानी से डाइजेस्ट कर लेते हैं या खा जाते हैं। Okay, the small intestine is the site of complete digestion of carbohydrate, proteins and fat. Small intestine में कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन और फैट का कंप्लीट डाइजेशन होता है। आप ध्यान करिए, मैंने आपको बताया था कि माउथ में जो कार्बोहाइड्रेट होता है उसका थर्टी परसेंट डाइजेशन हो जाता है, ओके, और बाकी का सेवेंटी परसेंट यहाँ स्मॉल इंटेस्टाइन में होता है। It receives the secretion of the liver. ये जो स्मॉल इंटेस्टाइन का ड्यूडेनम पोर्शन होता है, सबसे शुरुआती पोर्शन होता है, इसको बोलते हैं ड्यूडेनम, ओके। तो इस ड्यूडेनम पोर्शन में जो स्मॉल इंटेस्टाइन है वो लीवर से भी सेक्रीशन लेती है, ओके, बाइल जूस के फॉर्म में, वो पैनक्रियाज से भी सेक्रीशन लेती है पैनक्रियाटिक जूस के फॉर्म में, okay. The food coming from the stomach is acidic and has to be made alkaline for the pancreatic enzymes to act. जो खाना स्टमक से आ रहा है, ओके, वो एसिडिक है और उसको अल्कलाइन बनाना पड़ता है ताकि पैनक्रियाटिक एंजाइम उस पर एक्ट कर सकें। Bile juice from the liver accomplishes this in addition to acting on fats. जो बाइल जूस होता है लीवर का, वो इसको पूरा करता है, ठीक है, वो इस डाइजेशन को पूरा करता है फैट्स पर एक्ट करवा के, okay, in addition to acting on fats. Bile juice किसको तोड़ता है? फैट्स को तोड़ करके एनर्जी में कन्वर्ट करता है। Fats are present in the intestine in the form of large globules. Fat जो है बड़े-बड़े गुच्छों, बड़े-बड़े ग्लोब्यूल्स के फॉर्म में इंटेस्टाइन में प्रेजेंट होता है, ओके, जो कि ये ग्लोब्यूल्स के, की वजह से ये जो फैट्स का डाइजेशन है वो प्रॉपरली नहीं हो पाता है, एंजाइम्स उसका डाइजेशन कर ही नहीं पाते हैं, ओके। तो जो बाइल सॉल्ट्स होते हैं जो लीवर से हमको मिलते हैं वो फैट्स को छोटे-छोटे ग्लोब्यूल में तोड़ देते हैं ताकि एंजाइम अब उन छोटे-छोटे ग्लोब्यूल्स को तोड़ करके एनर्जी बना सके। This is similar to emulsifying action of soap on dirts we have which we have talked about in chapter 4। तो देखिए, साबुन जैसे काम करती है वैसे फैट को डाइजेस्ट करने में जो बाइल जूस है वो काम करता है, ओके। तो साबुन कैसे काम करती है? मैल को छोटे-छोटे टुकड़ों में तोड़ तोड़ कर हटा देती है। उसी तरह जो ये <clears throat> enzyme है, जो हमारा बाइल जूस है, वो भी फैट को इसी तरह से डाइजेस्ट करता है। वो क्या करता है, फैट के बड़े-बड़े ग्लोब्यूल्स को छोटे-छोटे ग्लोब्यूल्स में तोड़ देता है, ओके, और फिर उन छोटे-छोटे ग्लोब्यूल से एनर्जी बन जाती, okay. The pancreas secretes pancreatic juice which contains enzyme like trypsin for digesting proteins and lipase for breaking down emulsifying fats. जो पैनक्रियाज है वो सेक्रीट करता है पैनक्रियाटिक जूस, ओके। पैनक्रियाज क्या सेक्रीट करता है? पैनक्रियाटिक जूस। और ये पैनक्रियाटिक जूस जो है ये इसमें एंजाइम्स होते हैं जैसे ट्रिप्सिन हो गया, ओके। ट्रिप्सिन किस लिए मौजूद होता है? प्रोटीन को डाइजेस्ट करने के लिए, ओके। और लिपेज भी मौजूद होता है किसको डाइजेस्ट करने के लिए? फैट्स को डाइजेस्ट करने के लिए। तो the walls of small intestine contain glands which contain which secrete intestinal juice. तो जो स्मॉल इंटेस्टाइन की वॉल होती है उसमें कुछ ऐसे ग्लैंड्स होते हैं जो इंटेस्टाइनल जूस को सेक्रीट करते हैं, ओके।
The enzyme present in it finally convert the protein to amino acid. जो एंजाइम प्रेजेंट होते हैं तो वो प्रोटीन को किसमें कन्वर्ट कर देते हैं? अमीनो एसिड में, ठीक है। कॉम्प्लेक्स कार्बोहाइड्रेट को कन्वर्ट कर देते हैं ग्लूकोज में, और फैट, फैट्स को किसमें कन्वर्ट कर देते हैं? फैटी एसिड्स और ग्लिसरॉल में। Okay, digested food is taken up by the walls of the intestine. जो डाइजेस्टेड फूड होता है वो इंटेस्टाइन की वॉल के द्वारा ले लिया जाता है। The inner lining of the small intestine has numerous finger like projection called villi. जो स्मॉल इंटेस्टाइन के अंदर की लेयर होती है, ओके, स्मॉल इंटेस्टाइन को एक पाइप की तरह इमेजिन करिए, तो पाइप की जो अंदर वाली लेयर होती है, यानी स्मॉल इंटेस्टाइन की जो अंदर वाली लेयर होती है, वहाँ पर फिंगर जैसे छोटे-छोटे प्रोजेक्शन लिखने रहते हैं, ताकि जो स्मॉल इंटेस्टाइन में जिन चीज़ों का एब्जॉर्प्शन हो रहा है, जो चीज़ें सोखी जा रही हैं, उनको प्रॉपरली क्या किया जा सके, एब्जॉर्ब किया जा सके। Okay, the villi are richly supplied with blood vessels. जो विलाई है वो ब्लड वेसल्स के द्वारा रिचली सप्लाइड है। Okay, which take the absorb food to each and every cell of the body. Okay, तो ये जो, अ, एब्जॉर्ब्ड फूड है ये हर एक सेल तक ले जाया जाता है ताकि हर एक सेल को न्यूट्रिएंट्स मिल सकें और हर एक सेल उन, उन न्यूट्रिएंट्स को तोड़ करके एनर्जी बना सके। Where it is utilise for obtaining energy, building up new tissues and the repair of old tissues. The unabsorbed food is sent into the large intestine where its wall absorb more water. जो अनअब्जॉर्ब फूड है वो लार्ज इंटेस्टाइन में भेज दिया जाता है, जहाँ पर जो लार्ज इंटेस्टाइन की वॉल है वो ज़्यादा से ज़्यादा पानी एब्जॉर्ब कर लेती है उस खाने से। Okay, the rest of the material is remove from the body via anus. जो बाकी का वेस्ट प्रोडक्ट बचता है वो एनस से बाहर निकाल दिया जाता है। The exit of this waste material is regulated by anal sphincter. जो एग्जिट है इस वेस्ट मटेरियल की वो एनल स्फिंक्टर के द्वारा रेगुलेट की जाती है। ओके, तो ये था हमारा डाइजेशन का पूरा प्रोसेस। ओके, आई होप आप लोगों को थोड़ा बहुत क्लियर हुआ होगा, और जो भी डाउट्स हैं प्लीज़ आप लोग पूछ लीजिएगा। Okay, so that's all for now, thank you so much.